Hello guys welcome back to the channel. तो आज की वीडियो में हम जिस डॉग ब्रीड के बारे में बात करने वाले हैं वो डॉग ब्रीड है Airedale Terrier, जिसको हम लोग Bingley Terrier और Waterside Terrier के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो डॉग ब्रीड है इसको बेसिकली जो डेवलप करा गया था वो आपको यॉर्कशायर नाम का एक जगह है, वहीं पे इस डॉग को डेवलप किया गया था जो कि इंग्लैंड में है। और डेल नाम के एक वैली में इसकी ओरिजिन है, मतलब ये स्पीसी ओरिजिनेट करा था, इसलिए इसको ये नाम दिया गया है एरीडेल। तो बेसिकली ये जो डॉग है इसको किंग ऑफ टेरियर्स भी बोला जाता है, क्योंकि टेरियर ब्रीड के डॉग्स में ये सबसे बड़ा साइज़ का डॉग है। इस डॉग को <clears throat> वेल्श टेरियर, आउटर hound और बहुत सारे टेरियर्स को मिक्स करके डेवलप करा गया है। यॉर्कशायर टेरियर इसी से डेवलप होने वाला एक डॉग ब्रीड है, डॉग ब्रीड है। और ये बहुत सारे पर्पस के लिए डेवलप करा गया है, जैसे कि हंटिंग और फार्म वगैरह में वर्क पर्पस के लिए इस डॉग को डेवलप किया गया था। ये डॉग को वार और गाइडिंग डॉग, पुलिस डॉग वगैरह के लिए भी इंग्लैंड में यूज़ करा जाता है। आ, इसको यूएसए में बड़े-बड़े शिकार और मतलब फाइटिंग डॉग्स और हंटिंग डॉग्स के तरह भी यूज़ करा जाता है। हाइट और वेट की बात कर ले तो मेल्स की हाइट 22 टू 24 इंचेस तक जाती है, वहीं वेट की बात कर ले तो 18 टू 23 केजीज तक जाती है। वहीं फीमेल्स की बात कर ले तो फीमेल की हाइट 22 टू 23 इंचेस तक जाती है और वेट की बात कर ले तो 16 टू 18 केजीज तक जाती है। कलर्स की बात कर ले तो ये बहुत सारे कलर्स में मिलता है, जैसे ब्लैक एंड सैडल और dark black, grey, white, saddle, ये बहुत सारे कलर्स वेरिएशंस में अवेलेबल होता है। और कोट की बात कर ले तो ये ब्रोकन कोट होता है, मतलब बेसिकली दो तीन कलर के मिक्स इस डॉग को देखने को मिलता है। और लीटर की बात कर ले तो ये डॉग बेसिकली 9 पप्स एक बार में डिलीवर कर लेते हैं। और लाइफ स्पैन की बात कर ले तो ये 10 टू 12 ईयर्स तक जीते हैं। तो होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।